राधे कृष्ण भक्तजनों, SONI TALENT HUB पर मैं आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि कुछ ऐसे संकेत, कुछ ऐसे संकेत मैं बताऊंगी कि अगर आपके जीवन में ये घटनाएं या आपको ये संकेत मिल रहे हैं तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपके अच्छे दिन आने वाले हैं, आपकी किस्मत जो है वो खुलने वाली है, आपके साथ अब सब कुछ अच्छा होने वाला है। तो चलिए वीडियो को बिल्कुल भी लंबा नहीं करते हुए हम अपनी जानकारी शुरू करते हैं। अक्सर अच्छे दिन आने से पहले जो प्रभु हैं, हमारे ईश्वर हैं, वो हमारे जीवन में जो है वो कुछ ना कुछ संकेत देकर हमें बताते हैं कि हमारे जीवन में अब सब कुछ अच्छा होने वाला है। तो सुबह हो, सुबह सुबह जैसे अगर आपको सुबह सुबह या फिर जीवन में अचानक कुछ ऐसा बदलाव दिखे तो समझ लीजिए कि आपको जो है वो सौभाग्य की प्राप्ति होने वाली है, आपकी किस्मत जो है अब चमकने वाली है। सबसे पहला, अगर आपको सफ़ेद गाय दिख जाए सुबह सुबह, आप उठे हो, आप जगे हो और सुबह सुबह आपको सफ़ेद गाय दिख जाए तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है। इससे जो भी आपकी सुख में है ना वो वृद्धि होती है। गाय अगर खेत में है, गार्डन में है तो आकर चरने लगती है तो उससे क्या होता है, माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बरसती है, आपको जो आर्थिक तंगी है वो दूर होती है। और यदि मधुर ध्वनियाँ सुनाई पड़े आपको सुबह जगते के साथ, तो आपको जैसे मधुर ध्वनि मतलब शंख का आवाज़ या फिर घंटी की आवाज़, मंदिर की घंटी की आवाज़, आपको भजन कीर्तन का जो है ध्वनि सुनाई दे तो ये भी बहुत अच्छा शकुन माना जाता है, बहुत अच्छा शुभ संकेत माना जाता है। और अगर आप मार्ग में आपको चलते हुए सोलह श्रृंगार की हुई नव वर वधू दिखाई दे तो इसका भी बहुत अच्छा शुभ संकेत माना गया है। इससे कहा जाता है कि आपके जीवन में बहुत ही कुछ अच्छा होने वाला है बहुत जल्द ही। साथ में अगर आपको श्रीफल यानी कि आपको सुबह उठते के साथ नारियल के दर्शन हो जाए तो समझ लीजिए कि कोई अच्छी खबर मिलने वाली है। और जब आप ट्रैवल कर रहे हो, जब आप यात्रा कर रहे हो, उस दौरान आपको यदि सांप हो गया, कुत्ता या फिर बंदर, तो आपके दाईं तरफ अगर आपको दिखे तो इसका यही संकेत होता है कि आपको जो है कहीं ना कहीं से वो धन प्राप्त होगा। ये भी बहुत शुभ संकेत माना गया है। यदि सुबह उठते के साथ आप सवेरे जगे हैं और आप सर्वप्रथम आपको दूध या दही का दर्शन होता है तो ये भी बहुत अच्छा संकेत माना जाता है। कहा जाता है कि आपकी जो तकदीर है वो अब चमकने वाली है, ये उस बात की ओर इशारा करता है। तो उम्मीद करती हूँ आप सभी को मेरी ये जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।